तो देखिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सबसे पहले ही क्वेश्चन है जो यहाँ पे देखिए कितना बार ये क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी सीजीएल 2002 में, एसएससी सीएचएसएल 2013 में। तो इस तरह से जितने भी क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन देखिए प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। तो जितने भी क्वेश्चन हैं यहाँ पे देखिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो हम चाहते हैं कि आप इसको प्रैक्टिस कर लें। अगर आप इस टॉपिक को क्लियर कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, तो आप इसको इस सेट को practice set को लगाइएगा तो आपका पता चल जाएगा कि आप इस टॉपिक से कितने नॉलेज हैं, आपका कितना क्वेश्चन आप सही कर पाते हैं, क्या एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता तो क्या आप उस क्वेश्चन को सही कर पाते हैं कि नहीं। और जिनका देखिए ये टॉपिक क्लियर नहीं है तो वो भी इसको देख के यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकता है कि इस तरह से जो अठारह सौ सत्तावन का क्रांति है उससे किस किस तरह से उससे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो क्वेश्चन का टाइप क्या रहता है। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन से यहाँ से शुरू करते हैं अभी हम। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे लिखा है बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आ, क्रांति का नाता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था। तो जो अठारह सौ सत्तावन का क्रांति था उसमें कुंवर सिंह भी एक क्रांतिकारी थे, तो उनका कहा गया कि उनका देहांत कब हुआ था। तो उनका देहांत देखिए कब हुआ था, यहाँ पे आपका क्वेश्चन का आंसर देखिए क्या है, नौ मई अठारह सौ अंठावन को उनका देहांत हुआ था। अब देखिए ये कुंवर सिंह कहाँ का है, आपको पता ही होगा कुंवर सिंह किस जिला से थे, तो किस राज्य से थे ये भी आपको पता होगा, नहीं पता तो आपको बता दें कि कुंवर सिंह जो थे बिहार से थे। तो बिहार से कुंवर सिंह का यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन का क्रांति का वहाँ से वो नेता थे। तो देखिए उसके बाद आता है यहाँ पे आपका अंग्रेजी अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली इनफील्ड राइफल कब शामिल की गई। तो यहाँ पे पूछ रहा है जो अंग्रेज़ द्वारा इनफील्ड राइफल जो शामिल किया गया था, जो चर्बी वाले कारतूसों से कारतूसों से चलता था, वो कब शामिल किया गया था, यहाँ पे पूछ रहा है आपको सेना में उसको कब शामिल किया गया था। तो उसका डेट पूछ रहा है और यहाँ पे देखिए वो उसका मंथ का भी नाम है। तो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर देखिए जनवरी अठारह सौ सत्तावन को। तो चार चर्बी वाले जो कारतूस थे उनको अठारह सौ सत्तावन में जनवरी में यहाँ पे सेना में शामिल किया गया था। तो इसी के चलते सारे इतने बड़े जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन का, इसी चर्बी वाले कारतूस के कारण ही ये, ये आपका विद्रोह हुआ था। आपको आपको याद रखना होगा कौन सा यहाँ पे राइफल इसमें जोड़ा गया था, तो एनफील्ड राइफल, जिसको चलते जिसके चलते इतना बड़ा जो आंदोलन हुआ था अठारह सौ सत्तावन का, मेन कारण यही था।
उसके बाद देखिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, इसके तीसरा नंबर क्वेश्चन है। तीसरा नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिख रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है? यानी कि कौन सा आयोग गठन किया गया था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का जो दमन हो गया, यानी कि अठारह सौ सत्तावन का क्रांति जो हुआ था उसको अंग्रेजों ने दमन कर दिया, ख़त्म कर दिया। उसके बाद इसमें जो फौज में वो लोग सेना में भर्ती ले रहे थे, तो सेना भर्ती में कौन सा संगठन जो है यहाँ पे स्थापित किया गया था सेना में भर्ती के लिए, तो उसका देखिए यहाँ पे पील आयोग आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर है पील आयोग। फिर चलते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? क्वेश्चन का मतलब है कि कौन सा ऐसा कवि था जो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के टाइम वो इस पूरे क्रांति को देखे थे और वो इसके जिक्र करते हैं। तो देखिए इसमें से आंसर हो जाएगा आपका मिर्ज़ा गालिब। जो मिर्ज़ा गालिब जो थे उर्दू के कवि थे, महान कवि थे उर्दू के, तो इन्होंने ही पूरा अठारह सौ सत्तावन का क्रांति को अपने देखा था। उसी, उसी के टाइम में ये पूरा अठारह सौ सत्तावन का क्रांति हुआ था। और देखिए ये सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बार पूछा गया ये क्वेश्चन है। सीजीएल आपका एसएससी सीजीएल 2017 में, आरआरबी एनटीपीसी 2009 में पूछा गया है। तो ये पूरा जितने भी क्वेश्चन हम लाए हैं पूरा प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हम प्रैक्टिस के लिए आपके लिए लेके आए हैं। तो देखिए अगर प्रैक्टिस ये जो सीरीज़ हम लाए हैं प्रैक्टिस सीरीज़, अगर आपको अच्छा लग रहा है वीडियो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसका नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिले और आप इस तरह से प्रैक्टिस कर सकें। तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चार नंबर से पाँच नंबर क्वेश्चन में। यहाँ पे है फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो इसका अर्थ है कि वो कौन सा ऐसा नेता था या विद्रोही था जिसको अब विद्रोही कहा गया, अंग्रेजों के द्वारा विद्रोही कहा गया। तो वो कौन सा विद्रोही था जो अठारह सौ सत्तावन का सबसे बड़ा विद्रोही था अंग्रेजों के लिए? तो वो था देखिए यहाँ पे आंसर मौलवी अहमदुल्ला शाह। मौलवी अहमदुल्ला शाह को अंग्रेज, अंग्रेजों ने सबसे यहाँ पे कट्टर जो है दुश्मन माना था। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए यहाँ पे छः नंबर का क्वेश्चन है, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से उसके मित्र ने धोखा दिया तथा उसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया। ऐसा किसको जो है उसका मित्र ने धोखा दिया, उसके कारण वो पकड़ा गया और उसको यहाँ पे मार दिया गया अंग्रेजों के द्वारा। तो ऐसा कौन सा क्रांतिकारी नेता था जिसको उसके मित्र ने ही धोखा दिया था और वो पकड़ा गया था?
तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा तात्या टोपे। तात्या टोपे जो थे इनको इनका मित्र जो था उसी ने धोखा करके इसको बुलाया था और उसको पकड़ा दिया था यहाँ पे अंग्रेज़ों के द्वारा। तो उसका दोस्त ने इसको धोखा देकर पकड़ाया था तात्या टोपे को। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? तो वो कौन सा क्षेत्र था जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विद्रोह जो हुआ था उस टाइम में उस क्षेत्र में कोई विद्रोह नहीं हुआ था और वहाँ से कोई भी विद्रोही इस विद्रोह में भाग नहीं लिया था। तो वो कौन सा क्षेत्र था? ये क्षेत्र देखिए कौन सा क्षेत्र था, ये चित्तौड़ का क्षेत्र था जहाँ से कोई भी अठारह सौ सत्तावन का क्रांतिकारी में भाग नहीं लिया था। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब आपके लिए, आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन आपका कितना बार पूछा गया क्वेश्चन है, ये देखिए कितना बार पूछा है ये क्वेश्चन। तो ये सारे जितने भी क्वेश्चन लाए हम आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब चलते हैं हम आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट नंबर क्वेश्चन है। एट नंबर क्वेश्चन में यहाँ देखिए लिखा है, इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए। निम्नलिखित में से एक घटना से एचिसन के इस कथन का संबंध है। मतलब ये जो कथन है एचिसन ने कहा था, तो ये कथन वो जो कहे थे किस रिलेटेड कहे थे, मतलब किससे संबंधित है ये कथन उनका एचिसन का, जो वो कह रहे हैं कि इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से नहीं भिड़ा सके। तो वो जो कह रहे थे इसके बारे में अठारह सौ सत्तावन का क्रांति था उसके बारे में कह रहे थे कि इस क्रांति में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे जितने भी धर्म वाले लोग थे भारत में, सभी धर्मों ने इसमें बढ़ चढ़ के भाग लिया था और सभी एकजुट होकर विद्रोह कर रहे थे। तो उन्हीं का ये कथन है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, nine number question. Nine number question में देखिए यहाँ पे कह रहा है कि अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान अनेक भारतीय नरेशों ने ब्रिटिश सरकार की सहायता की, निम्नलिखित में से किसने मदद नहीं की? ऐसा कौन सा जो मतलब यहाँ कह रहा है कि कौन सा आ, ये था आपका ब्रिटिश का कौन सा नरेश था जो साथ नहीं दिया था। भारत के बहुत सारे नरेश थे, मतलब जमींदार थे, वो लोग जो थे यहाँ पे अंग्रेज़ों का साथ दे रहे थे, लेकिन एक ऐसा भी था जो अंग्रेज़ों का साथ नहीं दिया था, तो वो कौन सा था ये पूछ रहा है आपसे। तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाता है, इसका आंसर हो जाएगा आपका मेवाड़ के राजा। मेवाड़ के राजा ने यहाँ पे साथ नहीं दिया था अंग्रेज़ों का, और यहाँ पे उसने साथ दिया था यहाँ पे क्रांतिकारियों का। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, दस नंबर क्वेश्चन। दस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि अंग्रेजी सरकार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का दमन करने में सफल रही तथा अधिक अधिकतर नेता विद्रोह के समय ही शहीद हो गए। निम्नलिखित में से किस नेता को बाद में फांसी की सजा दी गई? तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था उसमें सारे नेता जो है पकड़ा गए थे, सबको यहाँ पे मार दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा।
ऐसा कौन सा नेता था जिसको बाद में फांसी दिया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे तात्या टोपे, जिसको बाद में उनका जो मित्र था उनका मित्र ने धोखा देके उसको पकड़ा दिया गया था और उनको यहाँ अंग्रेज़ों ने फांसी दे के मार डाला था। तो अठारह सत्तावन का एक यही क्रांतिकारी था जो अठारह सौ सत्तावन में नहीं पकड़ा गया था, ये अठारह सौ अंठावन में पकड़ा गया था और इसका मित्र ने इसको धोखा दिया था। पहले क्वेश्चन आप देखिए उसमें पूछा था कि ऐसा कौन सा नेता था जिसको आपका उसका मित्र ने ही पकड़ा दिया था अंग्रेजों के द्वारा, तो वो तात्या टोपे ही था। यहाँ पे उसका इसी क्वेश्चन को देखिए यहाँ से घुमा सकके पूछा है आपका, तो वही क्वेश्चन ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ फिर आपका इलेवन नंबर क्वेश्चन है, किसे अठारह सत्तावन के विद्रोह की सबसे कमज़ोर कड़ी के रूप में देखा जाता है? तो ऐसा कौन सा यहाँ पे चार, देखिए यहाँ पे चार नेता का नाम लिखा गया है, यानी कि विद्रोही का नाम लिखा गया है, जो अठारह सौ सत्तावन का सबसे कड़ी मतलब कमज़ोर कड़ी, यानी कि इसका ज़्यादा इसमें भाग नहीं था, वो ज़्यादा इसमें हिस्सा नहीं लिए थे, तो वो कौन सा था वो आपसे पूछ रहा था। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा बहादुर शाह। बहादुर शाह को आपको जानते हैं जो कि आपका मुग़ल एक शासक था बहादुर शाह, जिसका यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में सबसे कमज़ोर कड़ी के रूप में जाना जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बारह नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ वो किसने गिरफ्तार किया था? अभी देखिए इसके पहले क्वेश्चन में देखें सबसे यहाँ पे कमज़ोर कड़ी इसी का था, कम इसमें सबसे कम हिस्सा इसी का हिस्सेदारी था बहादुर शाह द्वितीय का। तो यहाँ मुग़ल बादशाह था वो आपको बताएं, तो मुग़ल बादशाह जो बहादुर शाह था इसको जो अंग्रेज़ द्वारा पकड़ा गया था, तो इसको कहाँ से अंग्रेज़ ने पकड़ा था? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका हुमायूं की कब्र के पास लेफ्टिनेंट हडसन ने इसे पकड़ा था। तो हुमायूं की कब्र के पास इसको पकड़ा पकड़ाया था, मतलब ये हुमायूं के कब्र के पास था तभी उसको अंग्रेज़ ने पकड़ लिया था। उसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन है, देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या करा, अठारह सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ निर्वासित कर दिया गया था? तो देखिए अठारह सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उस टाइम में बहादुर शाह को पकड़ लिया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा, और उसको जो है कहाँ उसको भेज दिया गया था पकड़ने के बाद, तो उसको देखिए यहाँ पे रंगून भेज दिया गया था। तो उसको रंगून भेज दिया गया था उसको पकड़ने के बाद। उसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन आते हैं, तेरह नंबर चौदह नंबर क्वेश्चन है। चौदह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में अठारह सत्तावन के संग्राम का नेता था? तो इलाहाबाद जो था, इलाहाबाद में कौन सा नेता था जो अठारह सत्तावन का लीड कर रहा था वहाँ से? तो ये आपका देखिए कौन सा हो जाएगा यहाँ पे मौलवी लियाकत अली। मौलवी लियाकत अली जो था अठारह सौ सत्तावन का क्रांतिकारी था, और ये जो था कहाँ से था, ये आपका इलाहाबाद से था।
तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिए, ये सारा कितना बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो रिपीटेड क्वेश्चन है, सारा सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इसको एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए और आराम से इसको ध्यान में रखिए जो हम बता रहे हैं आपको क्वेश्चन। फिर से अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं तो यहीं से आपका सारा क्वेश्चन रिपीट होगा अठारह सौ सत्तावन का क्रांति का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कहा है किसके मत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ से सैनिक विद्रोह था जो बाद में राष्ट्रीय विद्रोह स्वतंत्रता संग्राम में परिणत हो गया। तो ये कथन किसका है आपसे पूछ रहा है। यहाँ पे आपसे चार ऑप्शन दिया गया आपको चार ऑप्शन में आपको सेलेक्ट करना है कि ये कथन किसका है जिसने कहा था कि ये एक आरंभ में सैनिक विद्रोह था और जो बाद में राष्ट्रीय विद्रोह का रूप ले लिया था। तो ये कथन किसका है पूछ रहा। तो ये कथन देखिए आपका जो एस एन सेन है इनका कथन है, और एस एन सेन को आप जानते ही होंगे, नहीं जानते तो आप इसके बारे में हम आपको बता दें। एस एन सेन जो थे ये अठारह सौ सत्तावन का जो है सरकारी इतिहासकार था और इसी ने अठारह सौ सत्तावन का क्रांतिकारी को क्रांति को पूरा लिखा था। ये इतिहासकार है और इसी ने अठारह सौ सत्तावन का पूरा क्रांति का क्रांति को लिखा है और ये एक सरकारी क्रांति इतिहासकार था। और इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब सोलह नंबर क्वेश्चन है, देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन में कहा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ है। तो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था ये सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट हुआ ये आपसे पूछ रहा है। तो इसका देखिए आंसर आपको यहाँ चार ऑप्शन है, चारों में से आपको सेलेक्ट करना है। तो आप लोग जानते होंगे इसका आंसर बहुत ही ईजी है, और नहीं जानते हैं तो चलिए इसको बता दें। यहाँ पे मेरठ से, तो मेरठ में इसका स्टार्ट हुआ था और यहाँ मेरठ से ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का प्रारंभ हुआ था। चलिए आगे नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में लिख रहा है अठारह सौ सत्तावन के संदर्भ में किसने कहा ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति। तो ये किसने कहा था कि ये जो अठारह सौ सत्तावन का क्रांति है ये ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति था, ये किसने कहा था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसमें से देखिए सही आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स जो थे, कार्ल मार्क्स एक इतिहासकार है, इसी ने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुआ था ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की एक क्रांति था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे अठारह नंबर क्वेश्चन है। अठारह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि यहाँ आपसे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था। तो इसका तत्कालिक कारण आपको पता होगा अगर आप ये टॉपिक अच्छा से पढ़े होंगे तो, नहीं पढ़े हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसका सही आंसर क्या है। सही आंसर देखिए इसमें लिखा है ब्रिटिश, यहाँ पे लिखा है चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना। तो सबसे पहला क्वेश्चन था चर्बी वाले कारतूस, कौन सा यहाँ चर्बी वाले कारतूस को इसमें शामिल किया गया था? तो एनफील्ड राइफल जो था इसको शामिल किया गया था, जिसमें एक अफवाह फैल गया था कि इसमें सुअर और गाय का चर्बी से इसको बनाया जाता है, तो इसीलिए इस इसमें विद्रोह को फैला था इसी कारण से। और ये जो आपका विद्रोह था, सबसे पहला विद्रोह कहाँ पे हुआ था? मेरठ से, वो भी आप देख लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर क्वेश्चन है आपका, वो पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन का आरआरबी एनटीपीसी 2016 में पूछा है, सीजीएल 2010 में पूछा है। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए इसका जो सही आंसर होगा मंगल पांडे। तो आप जानते होंगे मंगल पांडे को, नहीं जानते तो आपको बता दें इसके बारे में थोड़ा। ये जो मंगल पांडे थे ये चौंतीसवीं रेजिमेंट के आपके एक सैनिक थे, जो कि आपका इसी विद्रोह में सबसे पहले चर्बी वाले कारतूस को यूज़ करने से मना कर दिया था। और इसी ने इसका मना करने के बाद से ही ये जो विद्रोह है फैल गया और फैलते फैलते इसमें बहुत बड़ा एक क्रांति का रूप ले लिया। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो बेगम हजरत महल जो थे ये एक महिला थी और इसने कहाँ से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किया है ये आपको बताना है। तो ये देखिए कहाँ का था, ये लखनऊ का था। लखनऊ का एक रानी था बेगम हजरत महल, जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था, वो लखनऊ से था। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए अभी आपका ट्वेंटी क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस किए, इसका सेकंड पार्ट भी हम लेके आएंगे आपके लिए। इस तरह से छोटा-छोटा पार्ट में आपको ले ला लेके आएंगे हम, ताकि आपको जो है यहाँ पे बोरिंग ना लगे और आप कुछ कुछ क्वेश्चन करके ही याद करें तो आपका बहुत बड़ा एक ये जो टॉपिक है ये आपका अच्छा से कंप्लीट हो जाएगा। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मेरा प्रयास आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कोई डाउट है इस रिलेटेड आपको तो वो भी कमेंट करके आप बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।